में इस गुत्थी को वही सुलझाएंगे क्योंकि मामला थोड़ा फंस गया है, तो वीरेंद्र जी को लाया जाए स्क्रीन पे। भाई वीरेंद्र जी, 11 सीटों पर वोट पड़ना है। अभी पुरी साहब ने ललकारा आईपी सिंह को कि 8 पे लड़ाऊंगा, देखता हूँ क्या करते हो। तो आईपी सिंह ने भी जवाब दिया 4 उतारूंगा, आ जाना मार्केट में, पता चल जाएगा। खान साहब भी कोई नई स्टोरी लेके आए हैं और केपी मलिक साहब की तो स्टोरी अलग हमेशा रहती है। आप थोड़ा सा इस पे पर्दा उठाओ कि मसला क्या है, चुनाव ना होगा या निर्विरोध होगा? वीरेंद्र जी आप सुन पा रहे हैं मुझे?
जी, जी जी।
भाई पुरी जी ने दम ठोक के कहा कि 8 लड़ाऊंगा, तो आईपी सिंह ने कहा आ जाओ हम भी 4 लड़ाएंगे। तो अब मसला है कि चुनाव फंसेगा मामला, कौन किधर जाएगा?
ब्रजेश जी, ये लड़ा नहीं पाएंगे और ना ये लड़ेंगे। ये खाली चुनाव के पहले एक तरह से कहा जाए धींगा मुस्ती है। राज्यसभा का जो चुनाव होगा वो उम्मीद यह है कि निर्विरोध होगा, चुनाव की नौबत नहीं आएगी। आठ और तीन दो ही तो लड़ने वाले हैं, भाजपा और सपा। और अगर चुनाव होगा तो विधायकों के टूटने का, क्रॉस वोटिंग का खतरा रहता है। क्रॉस वोटिंग तब होती है जब माल बंटता है और माल बांटने वाला विपक्ष में कोई है नहीं, विधायक कौन रखाएगा? तो ये उम्मीद की जा रही है कि ये लोग आठ और तीन में निपटा लेंगे मामला अपना। लेकिन आप ये देखिए कि BJP के पांच रिटायर हो रहे हैं, उसमें से दो तो सुरेंद्र नागर, संजय सेठ ये सपा से आए थे। BJP तीन और लोगों को भेज सकती है। तीन नए नाम वो कौन से होंगे ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर आप ये देखिए, समाजवादी पार्टी में रेवती रमन सिंह वो उम्र के उस पड़ाव पर हैं जहां शायद वो सक्रिय राजनीति में बहुत आगे न चलें। दूसरा नाम है बिशंबर निषाद, तीसरा नाम है सुखराम सिंह यादव। तो बिशंबर निषाद की संभावनाएं तो बनती हैं, लेकिन सुखराम सिंह यादव तो आजकल भाजपा के पाले में घूम रहे हैं, तो उनका भी उम्मीद कम है। देखिए, निर्विरोध जब चुनाव होगा तो क्रॉस वोटिंग का खतरा नहीं होगा, पैसा खर्चा नहीं होगा, विधायकों को रखाना नहीं पड़ेगा और कोई रिस्क नहीं रह जाता। आखिरी में ब्रजेश जी रिजल्ट यही आएगा। अब अगर चुनाव होता है तो फिर स्वाभाविक है कि सत्ताधारी दल विपक्ष पर ज़्यादा अटैक करता है, सेंधमारी करेगा। इसकी नौबत मुझे लगती नहीं है, क्योंकि कांग्रेस और बसपा, ये लोग थोड़ा अगर इनके कुछ विधायक होते तब तो चुनाव होता, क्योंकि इनको पाले में अपने अपने खींचने की कोशिश होती। अब इनके पास इतना विधायक नहीं है कि सर खुजला सके अपना बाल, एक दो इस तरह की स्थिति है। आप देखिए कि सतीश चंद्र मिश्रा और अशोक सिद्धार्थ बसपा से दो राज्यसभा से रिटायर हो रहे हैं। बसपा की स्थिति राज्यसभा में शायद एक, एक या दो की रह जाएगी, इस बार वो कोई भेज नहीं पाएगी। कांग्रेस से कपिल सिब्बल का कार्यकाल पूरा हो रहा है, कांग्रेस भी अब की बार कुछ नहीं कर पाएगी, उसके पास दो ही विधायक हैं,
तो आपके मुताबिक BJP आठ खड़ा कर देगी और समाजवादी पार्टी का गठबंधन तीन, ग्यारह, और वोटिंग नहीं होगी।
तीन, वोटिंग नहीं होगी। अगर कोई चमत्कार नहीं होता है सतीश चंद्र मिश्रा या प्रमोद तिवारी को लेके तो BJP
हाँ, ये मामला तो आप फंसा दिए हो, इसका क्या मतलब है?
BJP इसका मतलब यह है कि
ये तो नई स्टोरी लाए हो आप।
दो ही राज्यसभा जाने के प्रबल दावेदार हैं विपक्ष से, जिनके पास अपनी व्यवस्था नहीं है, ना सीट है, जहां उनके पास विधायक हैं, एक प्रमोद तिवारी, दूसरे सतीश चंद्र मिश्रा।
हम्म, तो दो एमएलए पे कांग्रेस से प्रमोद तिवारी कैसे चले जाएंगे?
तो BJP पानी छिड़क के पवित्र भी कर सकती है किसी को, कोई बड़ी बात थोड़ी है। BJP के पास तो व्यवस्था है। अच्छा, राजा भैया की पार्टी भी है, दो विधायक हैं उनके, उनका कोई अपनी इच्छा तो है नहीं, वो तो एमएलसी जीता ही लिए लड़ा के।
उनका मैंने जोड़ दिया है BJP वाले में।
हाँ, वो सत्ताधारी दल के साथ स्वाभाविक रूप से रहना चाहिए उनको।
हम्म,
तो चुनाव की नौबत ब्रजेश जी मुझे दिखती नहीं है। ये आप देखिएगा कि आखिरी में निर्विरोध
तो ये एक दूसरे को चमक दमक जो आईपी सिंह और अमित पुरी दिखा रहे हैं, ये मतलब क्या है इसका फिर? और ये जो कहानी लाए हैं एम एच खान, उसका क्या किया जाए फिर?
एम एच खान तो सरकार बना रहे थे विधानसभा चुनाव में, अब ये कहाँ से बनेगी सरकार बताएं।
हम्म,
देखिए
अब प्रवक्ता थे तो ड्यूटी थी ना, अब क्या करें,
अब अब तो ये राजनीतिक विश्लेषक हैं, हाँ, अब तो आज़ादी से विश्लेषण करें, क्योंकि जब सच्चाई ये सबके सामने है कि UTTAR PRADESH में BJP का एक छत्र राज चल रहा है, ग्यारह सीटों पर वो आठ सीटें जिताने की स्थिति में वो लड़ाएगी।
अब आजाद परिंदा हैं।
अखिलेश यादव तीन सीटें जीतने की स्थिति में है, वो जीतेंगे। वो अपने मित्रों के लिए, सहयोगी दलों के लिए एक सीट छोड़ सकते हैं। जयंत चौधरी का नाम प्रबलता से लिया जा रहा है, एक पूर्व नौकर शाह का नाम भी समाजवादी पार्टी से लिया जा रहा है प्रमुखता से कि उनको भी राज्यसभा भेजा जा सकता है।
BJP के पास बहुत सारे ऑप्शन है।
अच्छा, अनिल रायल हैं अपने बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं मुजफ्फरनगर के, रॉयल बुलेटिन के प्रधान संपादक हैं। अभी मुझे मैसेज भेज रहे हैं, उनका ये कहना है कि आठवां
BJP अब टिकट देने लगी है, वादा करके मुकरती नहीं है। BJP ने जिसका वोट लिया उसको पद दिया। चाहे आप फतेह बहादुर सिंह को देख लीजिए जब वहाँ राज्यसभा वोटिंग हुई थी, अनिल सिंह को देख लीजिए, चाहे पूर्वा में अदिति सिंह को देख लीजिए, तमाम सारे उदाहरण हैं कि अब BJP धोखा नहीं करती जिससे ले लेती है। बस इतने है कि लोकतंत्र में घुस गया ढोंग तंत्र का रोग, और जितनी लंबी दंडवत उतना मोहन भोग। तो जो जितनी लंबी दंडवत कर ले उसका मामला ठीक है।
जी।
देखिए, ये कोई सीधा जनता का चुनाव तो है नहीं कि यहाँ पर पब्लिक के बीच कन्वेसिंग करना पड़े और लोकतंत्र में स्याही लगाए चलो उंगली दिखाओ कि हम दे आए।
हम्म।
और उंगली में स्याही इसलिए लगाई जाती है, दी जाती है कि लोकतंत्र के प्रतीक के साथ साथ ये उंगली खाली स्याही ना दिखाओ, ये जब सरकार बन जाए तो ये उंगली दिखाए के सवाल भी पूछो, इस स्याही तो फोटो खिंचाओ तक मामला सीमित ना रखो।
जी।
लेकिन राज्यसभा का चुनाव तो देखिए, जो दल सत्ता में होता है वो ये सब तिकड़म जानता है, वो जिता ले जाएगा। BJP का फोकस ब्रजेश जी दलित मतदाताओं पर है। अभी जेपी नड्डा दिल्ली में दलित नेताओं की एक बहुत बड़ी बैठक UTTAR PRADEsh के लोगों की करने जा रहे हैं। उससे ये साफ संकेत मिलता है कि BJP राज्यसभा में दलित ज़्यादा कैंडिडेट अब की बार भेजेगी। मायावती के घर में जो बचा खुचा सामान है उसको BJP खींच के समेट के अपनी ओर लाना चाहती है, और उसके पास राशन से लेके भाषण सब व्यवस्था पहले से है, उसने मुंह भर रखा है। अब जगह जगह नेता खड़ा करके बृजलाल, और आप देखिए कि कानपुर के पुलिस कमिश्नर थे असीम अरुण, कितना ये सब काम कर रहे हैं और BJP की उम्मीदों पर ज़्यादा ये लोग खरे उतर रहे हैं।
जी। तो आपके मुताबिक कोई वोटिंग नहीं होगी, निर्विरोध हो जाएगा।
हाँ, मुझे जो लगता है
आठ BJP ले जाएगी और तीन समाजवादी पार्टी।
बिल्कुल।
ओके।
बहरहाल एक साहित्यकार ने लिखा है कि होता है मजाक यहाँ लोकतंत्र के नाम पर, वोटों की खरीदारी का कारोबार होता है और किसी काम के नहीं रहते जो लोग यहाँ, फिर राजनीति ही उनके लिए रोजगार होता है। और मनरेगा की फर्जी दिहाड़ी के वादे होते हैं, विकास के मुद्दों की कभी बात नहीं होती। चुनाव तक तो घर घर जाते हैं ये जनसेवक, और चुनाव के बाद फिर इनसे कभी मुलाकात नहीं होती।
जी बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बहनों भाइयों, Koo ऐप पर हमने मैंने आज की परिचर्चा को लेकर एक प्रश्न डलवाया कि प्रश्न ये कि राज्यसभा की ग्यारहवीं सीट के लिए सपा भाजपा में।